Hello friend, good morning. आज है 24 December 2020। तो चलिए देखते हैं आज का important current affairs. Question number 1, RBI is recently launching positive pay system for cheque transaction of which amount from 1 January 2021। अभी हाल में आरबीआई ने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉजिटिव पे सिस्टम लागू करने वाले हैं 1 जनवरी 2021 तक। आपको बताना है कितने अमाउंट तक ये लागू होने वाला है। Above 25,000, above 50,000, above 1 lakh, above 1.5 lakh. तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एबव 50,000। जी हाँ, एबव 50,000 तक आ रहा है पॉजिटिव पे सिस्टम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पे सिस्टम। अब ये जानते हैं ये क्या है। सबसे पहली बात कि पॉजिटिव पे सिस्टम एक पे सिस्टम है जो कि चेक ट्रांजैक्शन सिस्टम को इजी बनाने के लिए किया गया है। पहले क्या था, पहले ये था कि एक पेई होते थे और एक होते थे ड्रॉई। पेई क्या होते थे, जैसे सपोज करती हूँ कि मुझे 50,000 रुपीज़ ट्रांसफ़र करना है अपने फ्रेंड के अकाउंट में, और मेरा अकाउंट है आईसीआईसीआई BANK में और मेरे फ्रेंड का अकाउंट है इलाहाबाद BANK में। तो मैं क्या करूँगी, मैं जो हूँ मैं अपने पैसे को BANK में डालूँगी, ठीक है। तो सपोज़ मेरा ये BANK है, मैंने अपने पैसे को इस BANK में चेक दिया और बोला कि मेरे चेक को मेरे फ्रेंड तक पहुंचाओ, मेरा चेक है 50,000 का। तो मेरे BANK ने क्या किया कि इस चेक को वो ड्रॉई BANK में दे दिया और ड्रॉई BANK से ये चेक मिल जाता था। जो भी मेरे दोस्त हैं जहाँ भी हैं, जैसे मुंबई में है तो मुंबई में वो ट्रांसफ़र हो जाता था। लेकिन ये सिस्टम में क्या होता था, टाइम लगता था और फिजिकली चेक ट्रांसफ़र होता था। उसको इजी बनाने के लिए चेक ट्रांजेक्शन सिस्टम आया, जिसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम लोग चेक BANK में डालते हैं। BANK में चेक डालने के बाद ये क्लियरिंग हाउस में जाता है। वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे BANK ऑनलाइन पैसा ट्रांसफ़र करता है। तो चेक ट्रांजेक्शन सिस्टम एक सिस्टम है जिससे BANK ट्रांसफ़र को ईजी बनाने के लिए ऑनलाइन ट्रांसफ़र किया जाता है। तो ये चेक ट्रांजैक्शन सिस्टम में हमने पैसा दिया और वो क्लियरिंग हाउस में गया, वहाँ पे ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन गया कि अच्छा इनको 50,000 ट्रांसफ़र करना है। तो ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन गया तो ये बंदा आराम से जो ड्रॉई BANK है वहाँ जाएगा और वो 50,000 रुपीज़ वहाँ से निकाल लेगा। ये सिस्टम इसलिए बनाया गया ताकि ये फास्ट हो चेक ट्रांजैक्शन सिस्टम। और अभी क्या किया गया है चेंजेस वो देख लेते हैं। अभी पॉजिटिव पे सिस्टम में क्या होगा कि इसमें ये होता था कि जैसे मैंने बोला कि मैंने 50,000 का नहीं 5 लाख का चेक दिया था, आपने जो ड्रॉई है उसको गलत चेक दिया है, तो ये मैं क्लेम कर देती थी क्योंकि ऑनलाइन होता था और BANK का चेक तो मैंने दिया था लेकिन BANK को पार्टिकुलर फ़ोटो नहीं था उसके पास कि हाँ इन बंदे ने इतना ही पैसा बोला था। अब ये सिस्टम में क्या किया जा रहा है कि जो भी फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा पैसे चेक के थ्रू दे रहे हैं, ठीक है, चेक ट्रांजेक्शन सिस्टम में, तो उनको क्या करना पड़ेगा, अपने एसएमएस, उनको क्या करना पड़ेगा, एसएमएस के थ्रू या फिर स्क्रीनशॉट के थ्रू या फिर डिफरेंट मीडियम के थ्रू आपको बताना होगा कि कितना आपका चेक नंबर है। आपको क्लियर इन्फॉर्मेशन देना होगा कि क्या आपका चेक नंबर है, क्या चेक डेट है, क्या आपका अकाउंट नंबर है, क्या अकाउंट पेई का नाम है, क्या ड्रॉई का नाम है। ये क्लियर इन्फॉर्मेशन आपको बताना होगा खुद से। इससे क्या होगा कि पेई जो है वो फ्रॉड नहीं कर पाएगा और वो दावा नहीं कर पाएगा कि मैंने पचास लाख दिया था, BANK ने सिर्फ पाँच लाख दिया है। ये सिस्टम बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और याद रखिएगा ये फिफ्टी थाउजेंड से एबव वालों को ही करना होगा, ये इन्फॉर्मेशन देना होगा BANK को। Question number two, post matric scholarship scheme 2020-2021 is related to. अभी हाल में post matric scholarship scheme government ने पैसा ट्रांसफ़र किया है और इस पर फोकस किया है। आपको बताना है कि ये किससे रिलेटेड है। Economically weaker section, adolescent girl, schedule caste, schedule tribe. तो ये जो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम है ये है शेड्यूल कास्ट के लिए, ओके। और इसमें क्या होगा, क्वालिटी एजुकेशन को अफोर्ड करवाने के लिए ये स्कीम लाया गया है, ठीक है। और याद रखिएगा ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत है, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर के अंतर्गत ये लाया गया है, post matric scholarship programme. Question number three, which of the following is the largest oil producing basin of India? Mumbai offshore, Assam Arakan fold belt, Bengal basin, Krishna Godavari basin. देखिए जब करंट अफेयर में कोई भी इवेंट होता है तो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग बेसिन इंडिया का कौन सा है, तो इसका आंसर है option number D, Krishna Godavari basin. जी हाँ, देखिए अभी हाल में क्या हुआ है कि ओएनजीसी जो कि बहुत ही रिनाउंड ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनी है, उसने एक ऑयल वेल फाउंड किया है बंगाल बेसिन में, और इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि पूरे इंडिया में सबसे बड़ा ऑयल बेसिन कहाँ है, तो वो है कृष्णा गोदावरी बेसिन में। ये जो ऑयल बेसिन फाइंड किया गया है ये फाइंड किया गया है अशोक नगर ऑफ वेस्ट बंगाल, और इसका इनॉग्रेशन करने वाले हैं ministry of petroleum Dharmendra Pradhan.
उसके अलावा जो सेवन बेसिन है, इंडिया में टोटल एट बेसिन हो गए अब, पहले तो सेवन थे, अभी खोज हुआ है बंगाल बेसिन का। तो आपको बताना है कि जो बाकी सेवन बेसिन थे वो कौन थे। तो वो थे Krishna Godavari basin, Assam shelf, Assam Arakan fold, Mumbai offshore, Cambay, Kaveri basin, Rajasthan. याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Question number four, recent report the status of leopard in India 2018 release by environment minister Prakash Javadekar, which state has highest number of leopard. अभी हाल में status of leopard India report निकाला गया है। आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा लियोपार्ड किस स्टेट में मिला है। तो इस रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा लियोपार्ड मिला है ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश में। अभी हाल में टाइगर सेंसस में निकाला गया था और उसमें भी मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा टाइगर भी मिला था, तो याद रखिएगा। और ये जो रिपोर्ट रिपोर्ट है ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, तो उसके बारे में जानते हैं। देखिए अभी हाल में जो रिपोर्ट आया है उसमें अब इंडिया में टोटल रिपोर्ट है 12,852, जो कि 60% ज़्यादा है 2014 से। और हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन मध्य प्रदेश में है जहाँ पे 3421 है। सेकेंड नंबर पे आता है कर्नाटका जहाँ पे 1783 है। IUCN जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, जो कि बताता है कि कैसी कंडीशन है, उन्होंने स्टेटस चेंज किया है और स्टेटस अब हो गया है नियर थ्रेटेंड से वल्नरेबल। अच्छा ये बताइए मुझे, ये अच्छा हुआ है या ख़राब हुआ है? स्टेटस में इम्प्रूवमेंट है या स्टेटस में डाउन हुआ है? क्योंकि आपको पता है, मैंने पहले भी बताया कि सिक्स स्टेटस में डाला जाता है। Question number five, who is the author of covid nineteen crisis of civilization and solution book? अभी हाल में एक बुक रिलीज़ की गई है covid 19 से रिलेटेड, तो ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है। Crisis of civilization and solution book, Shakti Sinha, Kailash Satyarthi, Randeep Guleria, Pradeep Srivastava. तो इसका आंसर है option number B Kailash Satyarthi. Kailash Satyarthi ने अभी हाल में covid 19 से रिलेटेड बुक, जिसका हिंदी वर्जन है सभ्यता का संकट और समाधान, रिलीज़ किया है। कैलाश सत्यार्थी काफ़ी रिनाउंड पर्सनालिटी है। 2014 में इनको नोबेल पीस प्राइज़ भी दिया गया है। इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट इफर्ट किया था चाइल्ड लेबर के अगेंस्ट। अभी हाल में शक्ति सिन्हा ने एक बुक रिलीज़ की है जो कि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उस बुक का नाम है Vajpayee the year changed India. Okay, तो वाजपेयी जी के जो भी कंट्रीब्यूशन है उससे रिलेटेड ये बुक अभी हाल में रिलीज़ हुआ है, तो ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा अगर हम ऑप्शन देखें तो रंगदीप गुलेरिया का बुक टिल वी विन जो कि covid 19 से रिलेटेड है, इम्पॉर्टेंट है। प्रदीप श्रीवास्तव ने अभी हाल में एक बुक रिलीज़ किया है go corona. Question number 6, on good governance day government come up to transfer 18,000 crore to dash farmers. 5 crore farmer, 10 crore farmer, 9 crore farmer, 15 crore farmer. देखिए अभी हाल में गुड गवर्नेंस डे मनाने वाले हैं 25 December को, तो उस दिन गवर्नमेंट ने सोचा है क्योंकि फार्मर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ऐसे में गवर्नमेंट आती है और हमारे प्राइम मिनिस्टर खुद ट्रांसफ़र करने वाले हैं 18,000 करोड़ कितने फार्मर को, तो इसका आंसर है option number C 9 crore farmer को 18,000 करोड़ रुपीस ट्रांसफ़र होने वाला है। Question number 7, recent India Vietnam meet, India has given first high speed coastal guard boat to Vietnam is manufactured by. Question number 7, recent India Vietnam meet, India has given first high speed coastal guard boat to Vietnam is manufactured by. अभी हाल में इंडिया वियतनाम मीट हुआ है और हमने क्या किया है कि वियतनाम को high speed coastal guard boat दिया है, तो वो कौन मैन्युफैक्चर किया है? Cochin shipyard, Goa shipyard, Larsen and Toubro, Tata steel limited. तो ये जो है वो मैन्युफैक्चर्ड किया गया है option number C Larsen and Toubro. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Question number 8, which state government come up with Deendayal clinic. अभी हाल में दीनदयाल क्लिनिक अब बनाया जा रहा है, आपको बताना है कि कौन से स्टेट गवर्नमेंट का ये प्लान है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटका। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी गुजरात। देखिए दीनदयाल क्लिनिक क्या है, ये पुअर लोगों के लिए लाया जा रहा है। एक पार्टिकुलर क्लिनिक है जहाँ पे एमबीबीएस और आयुष डॉक्टर बैठेंगे और ये क्लिनिक काफ़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे ओपीटी का ट्रीटमेंट होगा। तो याद रखिएगा पुअर लोगों के लिए है और ओपीटी ट्रीटमेंट के लिए स्पेशली ये लाया गया है गुजरात में। news of the day में हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन है who has inaugurated the first glass bridge of North East India at Rajgir Bihar. तो वो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, जिसका इसमें पिक लगा हुआ है। इन्होंने अभी हाल में 200 ग्लास फीट का ग्लास ब्रिज इनोग्रेट किया है राजगीर बिहार में। ये एक्चुअली सेकंड है क्योंकि फर्स्ट जो है ग्लास ब्रिज ऑलरेडी हो चुका है इंडिया में, वो लक्ष्मण झूला यूपी में है और ये सेकंड ग्लास ब्रिज है। तो याद रखिएगा ये फर्स्ट नॉर्थ ईस्ट इंडिया का ब्रिज है, लेकिन सेकंड ग्लास ब्रिज है। Question number 9, recently Virasat scheme is launched in UP, what is the purpose of this scheme? अभी हाल में विरासत स्कीम आया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है उत्तर प्रदेश का। आपको बताना है इसका पर्पस क्या है। To make digital the land distribution system, to curb the land related dispute in rural areas, to provide land as ancestor property to widow in village, none of the above. तो इसका आंसर है option number B, to curb land related dispute in rural areas. जी हाँ, लैंड रिलेटेड डिस्प्यूट को फास्ट करने के लिए और जो ई रजिस्ट्रेशन को प्रमोट करने के लिए ये स्कीम लाया गया है और ये स्कीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये उत्तर प्रदेश का स्कीम है। Question number 10, Chillai Kalan is in news is related to. Chillai Kalan काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, ये आपको बताना है ये क्या है। A handicraft of Kashmir valley, a type of food of Kashmir valley, a renowned tourist centre of Kashmir valley, hard winter of Kashmir valley. तो इसका आंसर है option number D, hard winter of Kashmir valley. जी हाँ, कश्मीर वैली में 40 डेज तक जब काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है तो उसका नाम है चलाई कलान। 23 दिसंबर का क्वेश्चन ऑफ द डे था कि नेशनल मैथमेटिक्स डे कब सेलिब्रेट होता है, तो इसका आंसर है option number B, 22 December. Thank you mister Bhanu Yadav and I Q G K research centre जिन्होंने करेक्ट आंसर दिया। क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। Who has won BBC Sports Personality of the Year 2020? Lewis Hamilton, Tyson Fury, Srinivas Karnam, Holly Doyle. आपको बताना है BBC Sports Personality of the Year 2020 किसको दिया गया है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और प्लीज़ फ्रेंड्स अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। Thank you.